अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ क्रिस्पी पोटैटो चीज़ बॉल की रेसिपी। तो ये रेसिपी बनने में बहुत ही आसान है और इसका जो चीज़ पूल है वो आप देखकर हैरान रह जाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ तैयारियाँ पहले से ही कर रखी हैं। तो यहाँ पर मैंने प्याज को कट कर लिया है, हरी मिर्ची को कट कर लिया है बिल्कुल बारीक, और मोज़रेला चीज़ ली है मैंने यहाँ पर और उसको मैंने इस तरीके से क्यूब के आकार में कट कर लिया है। तो जितने भी मुझे चीज़ बॉल बनाने हैं उतने ही मैंने यहाँ पर चीज़ के जो क्यूब है वो कट कर लिए हैं। तो आलू हमने उबाल के रखा हुआ है, आलू हमारा बिल्कुल गला हुआ होना चाहिए। तो इसमें बिल्कुल भी कच्चा अगर बीच में कहीं से रह गया तो फिर वो इसमें मिक्स नहीं होगा। तो आलू को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर मैंने सोचा कि चलो मैं चम्मच से सारी रेसिपी मिक्स कर लेती हूँ, यहाँ पर सारा सामान जो है वो मिक्स कर लेती हूँ। लेकिन यहाँ पर मुझे दिक्कत आई तो फिर मैं यहाँ पर हाथों से मिक्स करूँगी। तो आलू के बैटर में मैंने यहाँ पर नमक ऐड कर दिया है और जो हमने हरी मिर्ची, प्याज और धनिया पत्ती कट करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे सारे आलू में। तो इसको मिक्स करने के बाद मुझे थोड़ा दिक्कत लगा तो मैंने फिर अपने हाथों की मदद ली और इसको हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने इसमें ओरिगेनो ऐड किया है। अगर आपके पास है तो आप इसको ज़रूर ऐड करना, इससे बहुत ही अच्छा स्पाइसी फ्लेवर आता है और स्मेल भी अच्छा देता है। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं सारी एक एक ही चीज़ें इसमें जो भी डल रही है मसाले वो सब एक एक ही करके मिक्स कर रही हूँ ताकि जो मेरे मसाले हैं वो हर तरफ से अच्छे से मिल जाए। तो ओरिगेनो डालने के बाद मैंने यहाँ पर इसमें गरम मसाला ऐड किया है। तो यहाँ पर मैंने लिया है किचन किंग का गरम मसाला, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा होता है और खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। तो अब हम इसको भी अच्छे से हाथों से अपने मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। तो बिल्कुल हमारा अगर आपको लगे कि ये ज़्यादा ही ढीला हो गया है, ज़्यादा ही मतलब हाथों में लग रहा है, तो आप इसमें थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स ऐड कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर बड़े-बड़े चीज़ क्यूब लिए हैं ना, इसके लिए मैंने यहाँ पर इसमें चीज़ ऐड नहीं किया है। अगर आप चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से हम इन सबको मिक्स कर लेंगे और इसका अच्छा सा डो बना लेंगे और अब हम इसकी टिक्की बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा बैटर, जो भी हमारा डो था वो, और उसको हथेलियों में हमने प्रेस कर लिया है। और अब मैंने यहाँ पर इसमें रख दी है अपनी चीज़ क्यूब। तो यहाँ पर चीज़ क्यूब के आकार से ही आपको आलू का मसाला लेना है, क्योंकि हम ये जो चीज़ की जो क्यूब रहेगी ना, इसको हमको अच्छे से बीच में कवर करना है ताकि ये ना ही कहीं से भी बाहर दिखे नहीं। और इस पर थोड़ी सी एक मोटी परत भी होनी चाहिए हमारे आलू की, ताकि जब हम इसको ऑयल में फ्राई करेंगे ना तो ये हमारा चीज़ पुल पिघल के ऑयल में ना आ जाए, क्योंकि गरम-गरम ऑयल में हम इसको फ्राई करेंगे तो हमारी चीज़ मेल्ट होगी, तो हमको डर नहीं रहेगा कि ये ऑयल में मिक्स होगी। तो बस हमको थोड़ा आलू का मसाला लेना है, थोड़ा ज़्यादा लेना है, जितना आपकी ये जो चीज़ की क्यूब है ना उसके हिसाब से हमको लेना है। और हथेलियों में हमको इसको अच्छे से प्रेस कर लेना है। थोड़ा सा इसको प्रेस करने के बाद हम इसमें रखेंगे चीज़ क्यूब और बस हम उस चीज़ क्यूब को अंदर छुपा देंगे। तो इसी तरीके से हम उसको अंदर करते रहेंगे और इसका एक लड्डू टाइप का बॉल बना लेंगे। तो बहुत ही आसान है, आसानी से बनेगा। और अगर आपको कुछ भी इसमें थोड़ा सा लगे कि आपका जो बैटर है थोड़ा ज़्यादा मतलब चिपका चिपका लग रहा है, तो आप इसमें ज़रूर ब्रेड क्रम्स ऐड करना। आप कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं इसमें, तो जो आपके पास अवेलेबल हो वो कर सकते हैं। मेरा तो यहाँ पर बिल्कुल सही है, तो मैंने इसमें ऐसा कुछ ऐड नहीं किया। तो चीज़ बॉल अब हम यहाँ पर बना लेंगे। तो बहुत ही आसान है, मैंने यहाँ पर सारे चीज़ बॉल बनाकर रख लिए हैं और यहाँ पर मैं चीज़ बॉल को अब कुछ देर के लिए फ्रिज में रख दूँगी। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको ज़रूर फ्रिज में रखिए कुछ देर के लिए, पाँच से दस मिनट, तो ये अच्छे से सेट हो जाते हैं। सारे चीज़ बॉल हमने बनाकर रख लिए हैं और अब मैं इसको कुछ देर के लिए फ्रिज में रख दूँगी और इतने टाइम में हम यहाँ पर ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। तो ब्रेड मैंने यहाँ पर ली है, पाँच से छः ब्रेड ली है और उसको मैंने कुछ देर तवे पर फ्राई कर लिया है और उसके बाद उसको ठंडा करने के बाद मैंने उसको मिक्सी में पीस लिया है। तो बहुत ही आसानी से हमारे ब्रेड क्रम्स यहाँ पर बनकर तैयार है। और अगर आपके पास ब्रेड की जो साइड की किनोर होती है वो है तो आप उससे भी ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम बनाएंगे स्लरी। तो एक कटोरी में मैंने यहाँ पर लिया है दो चम्मच मैदा और अब मैं इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी और इसकी हमको एक स्लरी बनानी है बिल्कुल स्मूथ वाली। तो बस हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको एक स्मूथ स्लरी बना लेंगे। तो ये ना ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा पतली होनी चाहिए, क्योंकि हम इसके अंदर चीज़ बॉल को डुबाने वाले हैं और उसके बाद फिर हम इसको ब्रेड क्रम्ब से कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारी स्लरी बनकर तैयार है। तो अब हम इसमें रखेंगे अपना पोटैटो चीज़ बॉल और उसको हम इस तरीके से इस स्लरी में पूरी तरह से कवर कर देंगे। और ध्यान रखना है हमको अच्छे से पूरी तरीके से इसमें कवर हो जाना चाहिए और उसके बाद फिर हम इसको निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम इसमें यहाँ पर ब्रेड क्रम्स में इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा-थोड़ा करके ही प्लेट में ब्रेड क्रम्स लिया है, क्योंकि ये जो मैदे की स्लरी होती है वो गीली होती है, तो उससे सारा हमारा ब्रेड क्रम्स गीला ना हो, इसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स लिया है और उसमें मैंने चीज़ बॉल को अच्छे से कोट कर लिया है। और सारे चीज़ बॉल को कोट करने के बाद यहाँ पर मैंने ऑयल गरम रखा है और उसके अंदर हम इस चीज़ बॉल को ऐड कर देंगे। तो हमको गैस बिल्कुल धीमी रखनी है और ज़्यादा गर्म ऑयल नहीं होना चाहिए हमारा, वरना ये ऊपर से तो अच्छे से हो जाएगा दिखेगा एकदम बिल्कुल ब्राउन ब्राउन कलर का और अंदर से ये कच्चा रह जाने वाला है। तो हमको इसको अच्छे से पकाना है, सेक लेना है इसको अच्छे से। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच की हेल्प ले रही हूँ, क्योंकि मैं जब भी कुछ फ्राई करती हूँ तो इसी तरीके से ऊपर से भी ऑयल ऐड कर देती हूँ ताकि हमारा जो पलटाने का प्रोसेस है वो आसानी से हो जाए। तो यहाँ पर हमारे चीज़ बॉल फ्राई हो चुके हैं। तो आप देखें आप इसका चीज़ बॉल कितना गज़ब का है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल गरम गरम है और इसका चीज़ बॉल तो अल्लाह बचाए, बहुत ही ज़बरदस्त आया है। तो केचप के साथ इसको हम सर्व करेंगे और यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो ऐड करूँगी। आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो हमारा पोटैटो चीज़ बॉल की रेसिपी बनकर तैयार है। तो आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करना और शेयर करना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाना और प्लीज़ सपोर्ट करते रहना। शुक्रिया।